नानक सिंग्जी द्वारा लिख्या नावल आस्तक नास्तक पाग वी कहावत हैं कि बंदा डिग डिग के स्वार हुंद है कुझ ऐसे तरह दी हालत संतां दी हुई पहला हफ्ता उनाने इक तरह नाल डिग डिग के गुजारया पर दूज्जा हफ्ता शुरू हुंद हैं ही ओ काफी हाथ तक संबल गए सन। खूब कोड खाके ते मोत नाल कुलंदा दाईया बन के उनाने इक वरी फेर अपने टुटे त्रेडे प्रणनू नवे सिरे गंड सा कर रहे सन। ओह इस गल्लों अनजान नही सन ते एवी जान दे सन कि उनाने हुन दबारा कोई कमजोरी दिखाई ता सारा बनया बनाया खेल विगड जाएगा। इकल के कदम नहीं रखनगे ते नाहीं बूहा खोल के किसे दे मत्थे लगणगे ते नाहीं मूझ उठाण दे रवादार होणगे। दाट जान दे वर्त दी म्याद विच जदो तिनक दिन बाकी रह गए ता हालत हदों बाहर विगडने शुरू हो गई। उखदे पामबडता मठे पै चुके सन पर एस तो बिना पेचस कब जी दिल दी तड़कन वाई ते होर कई रोगा ने आके उनानों केर लिया। पर फेर वी एत का उनाने हथे आरना सुटे केवल एक गालदी जटा जिननी रियायत तो बिना। अर्थात जद कदे गर्मी लग दी ता उना दा दिल बोता ही कबरों लग पैंदा कंटे दो कंटे लई पक्खा चला लेंदे सन। छेकड पाकी रेंदे दिन उनाने गुजार ही दित्ते बिना मों जुठान दे बिना बाहर निकलन तो। नतीजे दे तोरते उना दा शरीर काफी तरा कमजोर हो चुपका सी वर्त उपारन दा दिन आ गया। एस दिन संगता ने बड़ी पारी तों तामनल त्यारी कित्ती होई सी, कथा स्थान दो लेके कुटिया तक हजारा ही बलबादिया कतारा लटकरिया सन। जिनानू राती दीप माला दे तोरते रुष्नाया जाना सी, सारा शेर बगीची वीच उमलेया आरेहा सी, प्रबात वेले तोही कथा स्थान वीच संगतां दा ओना जाना जारी सी, छोटे तो वड़े तक सारे प्रेमी संतां दे दर्शन लई सहक रहे सन, दिन चड़ दे सब्तो पहलना स्वरन सिंग ते डाक्टर पजन सिंग ने अंदर प्रवेश कीता, डाक्टर ने नबज तड़कना दी देख पाल कीती, शरीर दी कमजोरी नू हटानली केल्शियम गुलुक को नेट दा इंजेक्शन दिता गया, ता जो कथा स्थान तक पोंचन ची संगता न आन विचकार जित्वों सारी संगत कार दर्शन कर सके उच्चा जिहा चोगान सजया होया सी, जो ही संता नू ले आके फास्तले दे सहारे उटे बठाया गया की मंडप जैजै कारनल गूंज गया, प्रेमिया दी बेपना पीड नू रोकन लेई सेवा दारां दी अड़ी चो होई सी, कई तरह दे पोजन त्यार करके सैंकडे ही माई पाई ले आये सन, ते हर किसे दी एहो ख्वाईश सी कि ओना दे ल्यांदे होई पोजन नाल ही महराज वरत खोलन, एस वेले स्वरन सिंग ने खड़या होंके बेंती करनी शुरू किती, साध संगत जी वरत खोलन दा स हो चुक्या है, थ्वानू सारे नू पता है कि महराज दी तबियत ठीक नहीं, ओ सकत कमजोर हन, एस ले बेंती किती जान दी है कि वरत खोलन समय किसे पीड़ पड़का ना कीता जावे, सारे ही प्रेमिया ने महराज दे छकन ली पोजन ले आन दा है, उना दी सेवा विच ख हास तोड़ते बेंती करदा हां कि हाल दी कड़ी डाक्टरा ने कुछ वी छकन दी मनाही कीती हुई है, एड़े लम्मे दे कठन वरत तो बाद मेदे विच पाचन दी ताकत बिल्कुल नहीं रह जान दी, जिना जिना प्रेमिया ने जो जो कुछ महराज ली ले आन दा है, उ दूसरी बेंती के संतां दे हुकम अनुसार इस खुशी दे मोके ते इमारत फांडले वद तो वद माया दी अरदास कराई जावे, ता जो इमारत दा कारत जल्दी तो जल्दी सिरे चड़ सके। दूर दूर तक मनुखी सिरांदा इक समुदर जेहा ठाठा मारदा दखाई दे रहा सी, ते एस समुदर ते काबू पॉन दी दर्जना सेवादार पूरा जोशला रहे सन। विशेश कारके इस लई की वर्त दे विचाले जेडियां इका दुका कमजोरियां कर बैठे ओना दा प्रतिकरम रूप एस वेले किते वी कोई चिन दिखाई नहीं सी दे रहा। इस मतलब लई उनाने इक तो वद वेरा सारी संगत उते डूंगी नजर फेरी पर कोई चेरा उनानों संका ग्रेस्ट जा असंतुस्ट नजरी नहीं आया। सगोईस्तो उल्ट हारीक शर्ता दे रंगच सरुबार सी पर इस विचाले अचानक ही उना दे मान दी सारी स्थर्ता अक्खां दी सारी खुमारी ते बिर्ती दा सारा टिको बिखर दिखर के रह गए जद संता उते दिस्ट पात कर देयां इक विशेश चेरे ते उना दी पर एस उते लिश्का रहियां दो मोटी अखां जेडियां एस वेले गरम पाणी दे दो चश्मे बन गईयां होन्या सन संता दे मरम स्थाल लई अग दियां लाटना ही ता बन गईयां लर्ज उठेया ता उना दा हिर्दा नाल नाल स्रीर वी एक दम अखां गे नेरा जया च जिवें बेहोश होन तो पहला चा जाया करदा है पर छेती ही ओ संबल गए किसे पावी खत्रे दे ख्यालों उना ने एक वारी तो बाद उस विनाशकारी चेरे वल दुबारा नहीं तक क्या जिवें अचानक ही उना दे अंदरों कोई पुकार उठ्या होवे सब कुछ चोड हो जाएगा सारी किती कत्री ते सवा फिर जाएगी जे उस पास से दुबारा नजर उठाई तुफान बड़ा जबर्दस्त आया ते आया वी अचिनते ही पर संता दे संयम ते द्रिरता दे दो मजबूत बान मार के उना ने अपने आपनू रुडन तो बचा ही लिया किसे न किसे तरा इस्तों बाद चोखा चीरोह अखां बांद कार रखियां ते फिर जदो खोली आ ता स्वरण सिंग दी अपील वज़ों संगता दबाद अब इमारत फांदली रखमा दियां अरदासा करा रहें सन स्वरण सिंग दे एक हाथ वीच रिजिस्टर सी ते दूजे लिखी जा रहें सी ते नालो नाल दात्यां दे नाम बोल ली जा रहें सी उसने अग्गे नोटां दा खासा खिलारा कर लिया होया सी चेकड़ दो पैर वेड़े एस मागम खतम होया संतानू पहला तोवी बड़ी तों ताम नाल कुटियां अंदर पहुंचाया गया रात दा प्रोग्राम स्वेरे नालो विवाद चाड़के सी सारी बगीची बिजली दे चानन नाल जगमगा उठी आतिश बाजी चलाई गई ते संतान दे वर्त दी निर्विगन समापती बारे सर्जन हारता तान्वाद कीतता गया एस पाट चैनने मिल दे अगले पाग दिनाल अग तिल दे चिए